नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीरपरी दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहध ही महत्तोपूर्ण जानकारी को लेकर के जहां आप सभी ने हमारे ही चैनल पे सुना होगा चने के फायदों से रिलेटेड जानकारियों को लेकिन आज हम विश्तरीत हैं आप सभी के लिए हमने ये प्रियोग उन लोगों पर किया जो रेगुलर चने खाते थे मगर उनको इसके पूनलाब नहीं मिल रहा था तो उनके सिर्फ उनके चने खाने के तरीके को बदल दिया तो वो लोग हैरान हो गए जब उनको इस प्रकार से चने खाने के गजब के नतीजे मिले आप भी जानिये हम बता रहें आपको कि किस प्रकार से चने को खाएंगे तो आपको क्या लाब होगा आईरवेद के अनुसार चना खाने से आपका शरीर सिर्फ स्वस्थ ही नहीं बलकि बल्वान और शक्तिशाली भी बनेगा चना भी उन चीजों के नामों मे शामिल है जिनके बारे में कहा जाता है कि एक चीज के अनिक फायदे यह जवानों और श्रम करने वालों के लिए ज्यादा फायदे मंद माना जाता है क्योंकि इसे पचाने के लिए पाचन शक्ति का अच्छा होना भी जरूरी होता है और दूसरा इन दो तरह के व्यक्तियो को बल की ज्यादा जरूरत पड़ती है वैसे तो चना कैसे भी खाया जाए फायदे मंद सिध्ध होता है लेकिन हम जो तरीका बता रहे हैं विधी बता रहे हैं अगर इस प्रकार से आप चने को खाते हैं तो इसका शत प्रतिशत लाभाप उठा पाएंगे सबसे पहले तो जा कर साफ करके कीडा या डंक लगे एवं तूटे चने निकाल कर फेंक दीजिए शाम के समय 125 ग्राम जल में इन्हें भींगो दीजिए सुबह सुबह शोचादी से निव्रित होकर एवं व्यायाम के बाद चनों को अच्छे प्रकार से चबा करके खाये और उपर से चनों का प शरीर को बल और शक्ति प्रदान करने में बहुत ही प्रभावशाली होता है ये चने की मात्रा धीरे धीरे 25 ग्राम से आप 50 ग्राम तक कर सकते हैं भींगे हुए चने खाने के बाद यदि दूध पिया जाए तो विर्य पुष्ट होता है व्यायाम के बाद रात को भींगे ह चने का पानी सहीत नियमित रूप से सिवन करने से आपका स्वस्थ शरीर बना रहेगा कहावत भी है खाये चना रहे बना जिहां सावधानी जिनकी पाचन शक्ति अतीदुर्बल हो या चना खाने से पेट में आप रहा आता है उन्हें चने का सिवन नहीं करना चाहिए ये स दाओधानी रखनी चाहिए इसके बाद जानते हैं अंकुरित चने को खाने के फायदे और वीधि अंकुरित चना खाना सबसे ज्यादा फायदे मंद है अंकुरित चना धातु पोश्टिक मांस पेश्यों को सुद्रेढ एवं शरीर को बजर के सद्रिश बनाने वाला तथा प्रायव समस्त चर्म रोगों का नाशक होता है वीडामिन सी की प्रचूरता के कारण यह नाशता वजन बढ़ाता है खुन में विरिधि करता है इसके अलावा अंकुरित चने का सेवन फेफडे मजबूत करता है रक्त में कोलेस्टरोल कम करता है और दिल की बिमारियां तो हमने आपको बता दिये लेकिन आईए इसको कैसे हम अंकुरित करेंगे इस वीधि को भी जान लेते हैं अंकुरित करने के लिए चनूं को अच्छी तरह से साफ करके इतने पानी में भींगो यह कि उतना पानी उसमें अवशोशित हो जाए सुबख काल पानी में भींगो दें और रातरी में पानी से निकाल कर किसी साफ मोटे गीले कपड़े या उसकी थैली में बांध कर लटका दें गर्मी में 12 घंटे और शीत काल में 18-24 घंटे तक भिंगोने के बाद गीले कपड़े में बांधने से दूसरी तीसरे दिन उसमें अंकुरन निकल जाता है। गर्मी में थैली पर आवशकता नुसार पानी छिड़कते रहना चाहिए। इस प्रकार चने अंकुरित हो जाएंगे और अंकुरित चने का नाश्ता एक उत्तम टौनिक होता है। अंकुरित चने में कुछ लोग स्वाद के लिए पीसी हुई काली मिर्च, सेंधानमक, अधरक की कुछेक कतरन एवां निम्बू की कुछेक मुंदे भी मिला सकते हैं। परन्तु आप यद इन्हें बिना किसी मिलावट के खा सकते हैं तो सबसे ज़्यादा फैदे मंद होता है ये। इसके हलावा पचीस ग्राम काले चने रात में भिंगो कर सुबह खाली पेट सेवन करने से डाइबीटेज दोर हो जाती है। गर्म चने रुमाल या किसी साफ कपड़े से बांध कर सूंहने से जो काम ठीक हो जाता है। मुठापा को कम करने के लिए हर रोज नाष्टे में चना लेना चाहिए। अंकुरित चना तीन साल तक खाते रहने से कुष्ट रोग में लाव होता है। गर्भवती को उल्टी हो तो भूने हुए चने का सत्तु पिलाना चाहिए। चना पाचन शक्ति को संतुलित और दिम मंद होता है। चने के आटे की नमक रहित रोटी 40-60 दिनों तक खाने से त्वचा संबंधित बिमारियां जैसे दाद, खाज, खुजली, इत्यादी नहीं होती है। भूने हुए चने रात में सोते समय चबा कर कर्म दूद से पीजिये। इससे सांस नली के अनेक रोग एव धुम्रपान करने से हिचकी तथा अमाशय की बिमारियों में लाब होता है। पीलिया में चने की दाल खाने से राहत मिलती है। चीनी के बरतन में रात को चने भींगो कर रख दें, सुबह उठकर खूब चबा चबा कर खाएं। इसके लगातार सिवन करने से विर्य में पतलापन दूर हो जाता है। दस ग्राम चने की भींगी हुई दाल और दस ग्राम शकर दोनों को मिला कर चालिस दिनों तक खाने से धातु पुष्ट हो जाती है। बार बार पे शाब जाने की बिमारी से बचने के लिए भूने हुए चनों का सेवन करना चाहिए। गूड एवं चना खाने से भी मुत्र से संबंधित समस्याएं खत्म हो जाती हैं। रोजाना भूने हुए चनों के सिवन से बवासीर रोग भी ठीक हो जाता है। तो देखा दोस्तों आप सभी ने आज हम आप सभी के लिए चने के अलग-अलग रूपों में अलग-अलग प्रियो या फिर ऐसे मतलब अलग-अलग था हमने इसमें तीनों चीजों को कंबाइनली बताया कनेक्ट करके बताया कि आपको हर एक लाव मिलता है इससे लेकिन आपको क्या चाहिए अभी शरीर में या फिर क्या प्रोब्लेम है उसके अकॉर्डिंग आप चने का सिवन कर सकते हैं और इसका लाव उठा सकते हैं इसलिए हमने एक ही एपिसोड में चने के भूने हुए चने के खाने के फायदे अंकुरी चने को खाने के फायदे इसके साथ साथ भींगे हुए चने को खाने के फायदे से रिलेटेड सारी जानकारियों को एक साथ बताया जिससे कि आप फाय अगर हमारी बोड़ी में कोई भी बीमारी घर कर जाती है, तो हमारी लिए दुनिया की सारी चीजें बेकार हो जाती हैं, इसलिए सबसे पहले अपने शरीर को स्वस्थर रखना जरूरी है, इसकी लिए आप उचित मातरा में पानी का सेवन जरूर करें और इसके अलावा अप आप अपने खान पान में नियमित रूप से बदलाव करके हर एक चीज को शामिल कर रहे हैं जो कि जरूरत होती है जब शरीर में आपको पता चल रहा है कि मैंने लगातार बहुत दिनों से क्यों मीठा मीठा खाना ही खाया है तो सुभाविक सी बात है कि जो आपको चाहिए हो होगा विटामिन सी चाहिए होगा वो निम्बू से मिलेगा आप क्यों मीठा खा रहे हैं कुछ एक दिनों से लगातार तो उसकी कमी तो हो ही रहे शरीर में इसलिए अपनी डाइट को बैलेंस रखना जरूरी है सुबह से शाम तक के खाने में ऐसा प्लान बनाए या कर सकते हैं आप हमें सुझाओ भी दे सकते हैं या फिर आपकी कोई राय है वो रख सकते हैं और अगर आपके कोई दोस्त हों मित्र हों जिनको लगे आपको की इसकी जानकारी होनी चाहिए उनको शेयर भी कर सकते हैं लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब भी आप कर सकते है नए वीडियोज देखने के लिए या फिर नई जानकारियों को प्राप्त करने के लिए तो यह थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ चुड़ेंगे एक और बेहद ही महतुपूर जानकारी को लेकर के तब तक के लिए नमस्कार दोस्ट।